नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भरत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चनल टेक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं हर रोज मोबाइल और कम्पूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारी वीडियोस लेकर आता रहता हूं अगर आप हमारे चनल पर नए है और आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप हमारे चनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते वक्त बैल आइकन को ज़रूर पैस कीजिएगा ताकि आपको हमारे लेटेस वीडियो नोटिफिकेशन जल से जल मिल सके आईए दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं जैसा कि आपने thumbnail पे देखा होगा आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि YouTube पर एक वीडियो को successfully किस तरीके से हम upload कर सकते हैं क्या इसकी process होती है दोस्तो दोस्तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे होगे के नीचे आपको plus symbol देख रहा है shots और subscriptions के बीच में यहाँ से click करने के बाद जो है आप वीडियो को upload कभी भी ना करें यह personal suggestion है हमारा क्योंकि यहाँ से जब हम वीडियो को upload करते हैं तो उस वीडियो का size compress हो जाता है और उसकी quality भी down हो जाती है इसके लिए दोस्तों हमें करना क्या होता है हमें proper अगर आप desktop पर है और जाता तर लोग क्योंकि mobile से भी वीडियो को upload करते हैं तो proper channel जो होता है दोस्तों आपको URL में यहाँ पर type करना होता है studio studio.youtube.com आप देख रहा है YouTube Creator Studio यह जो होता है आप जो है YouTube के section में जाकर भी आपकी जहाँ पर ID login होती है वहाँ से भी आप YouTube Studio को क्लिक कर सकते हैं तो हम जाएगे दोस्तों studio.youtube.com पर यहाँ जाने के बाद दोस्तों यह आप देख रहे हैं यह जो पेज ओपन हो गया है और यहाँ पर यह dashboard कहलाता है यह आप देख सकते हैं यह आपको हमारे आप सब्सक्राइबर्स दिख रहे हैं इसी क्रब में दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ यह जो आपको option देख रहा है यह upload करने का option है इसके पास में है एक option लाइब जाने का और यह है यहाँ पर post आप अपने subscribers के लिए viewers के लिए डाल सकते हैं तो दोस्तों हमें इस upload वाले option पर जो है click करना है और जैसे ही हम यहाँ से click करेंगे यह देखिए यहाँ पर दोस्तों option आगया है कि आप file को drag और drop भी कर सकते हैं अगर आप desktop पर है और अगर आप mobile से कर रहे हैं तो आपको जाना होगा select files के उपर select files में दोस्तों यहाँ पर तीर option आ रहे है camera, camera recorder, files आपके जो कह सकते हैं gallery में जो वीडियो डला होगा उसके लिए आपको जाना है files पर files पर click करने के बाद दोस्तों आप album पर जा सकते हैं album पर जाने के बाद हम जाएगे videos पर जहां भी आपका video है उस video को आप click कर दीजिए यह देखिए यहाँ से video upload होना शुरू हो गया है दीचे आप देखेंगे उसका percentage आपको देखेगा uploading का uploading की process शुरू हो गई है और यहाँ पर आपको थोड़ी देर बात स्कीन पर देखने लगेगा जो video यहाँ पर upload होगा इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर चेक किया जाएगा कि यह video copyrighted तो नहीं है कहीं से इस पर कोई copyright का जो है claim तो नहीं आएगा YouTube upload software के थुरू जो है इसको चेक करता है दोस्तों जब तक यह upload और process हो रहा है हम यहाँ पर इसको नाम दे देते हैं हम यहाँ लिखते हैं how to upload a video on YouTube यह लिख दिया है दोस्तों हम इसको जो है हिंदी पे भी लिख सकते हैं बाली जी हम लिख देते है YouTube पर वीडियो कैसे upload करें यह दोस्तों हमने इसको हिंदी में भी लिख दिया है और जो है देखे आप नीचे देख रहे हैं अब HD version में भी यह process हो रहा है और जब तक दोस्तों upload होगा यहाँ पर हमने इसका title दे दिया है यह title जो SEO होता है search engine optimization उसके लिए सबसे जादा कहाँ आता है जब भी कोई भी व्यक्ति YouTube पर आकर यह title लेखेगा कि YouTube पर वीडियो कैसे upload करें यह अग्रेजिव लेखेगा how to upload a video on YouTube तो आपका वीडियो भी उस channel के rank page पर आना चाहिए उस page पर आना चाहिए जिस page पर यह सारे result आएंके उससे दोस्तों आपका जो वीडियो है वो जाता स्यादा उस पर views आ सकते हैं और जाता स्यादा लोग जो है आपके वीडियो उसको देख सकते हैं दोस्तों यह आपको देख रहा है यहां डिस्क्रिप्शन जो लिखा है यहां पर आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं आपके वीडियो के बारे में आप वीडियो में क्या बताने वाले हैं आप यह भी बता सकते हैं कि आप कौन सा माइक कौन सा मोबाइल कौन सा कैमरा कि जानकारी भी दे सकते हैं जैसे कि आप अपना ओफिशल इमेल आईडी देरा चाहिए अब यहां लिख देता है हेलो आज के इस वीडियों पर हम आपको बता रहे है कि कैसे हम यूटूब पर सही से वीडियों को अफ्लोड कर सकते हैं यह देखी दोस्तों यह अपने हैं आपको है और यहां पर हमँआरी इमेल आईडी दिल देता है और यहां पर हम हमारी इमेल आईडी देता है इसी के साथ दोस्तों यहां पर आपको दिखरा रह healthy option thumbs rail का आप upload thumbs per पर जाएगे यहां click करेके आपको यहां से एक thumbs rail जो है दिखाया जाता है और वहाँ पर आपको स्क्रीन पर सबसे पहले इस तरीके का thumbnail देखने के लिए मिलता है इसके बाद दोस्तों आप देख पा रहे होगे यह प्लेलिस्ट आ रही है यहां से आप प्लेलिस्ट पर जाएंगे और आप category अगर कोई यहां पर नहीं है तो आप नई प्लेलिस्ट परा सकते है या मैंने एक category के अंदर और वीडियो के अंदर इस वीडियो को डाल दिया है और यहां से इसको कर दिया है डर इसी के साथ दोस्तों आप नीचे आएंगे यहां पर आप देख रहा हैं आप आज को वीडियो को कुछ यहां पर कह सकते हैं कि रूल्स होता है कि क्या आपका वीडियो ऐसा है जो बच्चो के लिए है तो आप लिखते गिए यस इड़ स्वेट फॉर किड्स या फिर अगर यह बच्चों के लिए नहीं है तो आप यहां लिख देखें No, it's not made for kids क्योंकि YouTube के कुछ policies होती है जो कि हमें follow कर नहीं होती है इसी के साथ दोस्तों आप यहां देख रहा है Age restrictions आप यहां पर भी option देख सकते है No, don't restrict my video to viewers over 18 only मेरे वीडियो में ऐसा कुछ भी नहीं है जो बच्चे ना देख सकें तो मैंने यह option को select किया है अगर आपका वीडियो ऐसा है कि आप चाहते हैं कि 18 साल से उपर वाले लोग देखें तो आप जो है पहले वाले option पर click कर सकते हैं इसी के साथ दोस्तों option आ रहा है paid promotion का यहाँ आप देख सकते हैं कि अगर आप अपने वीडियो में किसी का promotion कर रहे हैं किसी company का, किसी mobile का, accessories का तो आपको यहाँ पर बताना होगा कि यह paid promotion है इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर आ गए है tags जो कि सबस्याद important होते हैं यह tag आपको देख रहे हैं यह tag मदद करते हैं आपके वीडियो को search engine optimization में लाने के लिए किस तरीके से आपका वीडियो जो है search engine में आता है और लोगों को पहले page पर जब show होता है तो हम यहाँ पर काफी सारे tags देख सकते हैं जैसे कि हम लिख रहे है how to upload a video जैसे कि दोस्तों हमने यह पहला लिख दिया है हम कॉमा लगा कर एंटर करेंगे तो यह एक tag बन गया है इसी तरीके से दोस्तों आप 500 keywords तक जो है tags दे सकते हैं YouTube पर वीडियो कैसे अप्लोड करें यह हमने दोस्तों दूसरा tag दे दिया है इस तरीके से जो है आप यहाँ पर अलग-अलग टेक्स दे सकते हैं और टेक्स देने के बाद जो है आपको सिर्फ लास्ट में कौमा लगाना होता है दोस्तों तो यह आपका टेक्स बन जाता है अब दोस्तों नेक्स आपको देख रहा है आप वीडियो की लेंगविश लेक्स कर सकते हैं तो हमने यहाँ पर इसको हिंदी स्लेक कर लिया है और रिकॉर्डिक डेट और लोकेशन अगर आप देना चाहें नहीं है इसके बाद दोस्तों जो इंपोर्टन चीज्जा है लाइसेट लाइसेंस में आप देख़िए यहाँ पर आपको दोचीए दिख रही है एक आपको देख रहा है यहाँ पर स्टेंडरर यूट्यूर्स सेंस क्रिएटिव कॉंअल अगर 2 लाइसेंस वीडियो को ज्याधा.. उस नहीं कर पाएंगे और अगर आप creative cover attribution दे रहे हैं तो आपकी वीडियो का कुछ हिस्सा आपको बता कर जो है लिया जा सकता है और उसका use किसी दूसरी वीडियो में किया जा सकता है इसके बाद दोस्तों में category select करनी होती है यहाँ पर category आती है जिस तरह के आपका वीडियो है उस category को आप select कर सकते हैं यहाँ पर कापी सारी category से क्योंकि हमारा वीडियो science or technology से जुड़ा हुआ है तो हमने science and technology की field को select कर लिया है लास्ट में दोस्तों option आ रहा है comments and rating का आप कुछ abusive comment जो को लोग जो है कुछ गलत लिख देते हैं उस content को अगर यहाँ से remove करना चाहते है तो आप यहाँ पर comment settings को भी set कर सकते हैं इसे के साथ आपने tick किया हुआ है show how many viewers like and dislike this video दोस्तों यह हो गया है पहला page इसके बाद अगर आपका दोस्तों channel monetize होता है तो यहाँ पर option नहीं आ रहा है अगर आपका channel monetize होगा तो आपको वहाँ पर वीडियो में monetization को enable करने के लि यहाँ पर आप जो है subtitle को add कर सकते हैं screen को add कर सकते हैं दोस्तों आप card को add कर सकते हैं card को add करने का तरीका जो होता है आप ने देखा होगा जब एक video process होता है तो जो i button होता है उस i button को आपके channel को नाम को किस करे से देखिए हम यहाँ channel पर click करते हैं और हम यहाँ search कर लेते है है हमारा चैनल कि को यह देखिए दोस्तों नाम देने के बाद यह आपको आई बटन दिख रहा है यहाँ पर यह हमेशा को यह चाइए भीडियोस को भी स्लैक कर सकते हैं आपको कार्ड़ पर क्लिक करना है और अगर आप आई बटन पर कोई वीडियो लगाना चाहते हैं तो आप बीडियो को छे होगा इसकी साहद दोस्तों आपको करना है यहां पर सेव और अगर आपको चेंज सको डिसकार्ड करना चाते ह immature ख्याद्पर क्लिक कर देंगे हम हाल इसको यहाँ से रेवाजें हैं यह को सेब कर दिया है दोस्तों अब हमको चलना है नेक्स्ट और यहां पर software ने चेक कर लिया है कि कोई भी copyright का claim कोई issue found नहीं किया गया है यह software जो यूट्यूब की algorithm में वहाँ से चेक किया जाता है और दोस्तों ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहीं पर चेक कर लिया गया है तो अब आने वाले बविश में आपके वीडियो पर कोई copyright claim नहीं आएगा अगर आपने data को कही से copy किया है चोरी किया है तो बाद में भी यह copyright का option आ सकता है इसी के साथ दोस्तों हमें click करना है next बहले बटन पर यह देखिए दोस्तों click करने के बाद जो last option आता है आपके वीडियो को अप्लेट करने के process में save और publish आप यहां पर private भी रख सकते है यहा को भी कोई दिख पाएगा आप privately share करना चाते हैं तो आप यहां पर email id insert कर देगे next है दोस्तों unlisted और last है public तो दोस्तों जब हम वीडियो को upload करते हैं तो public वाले option को click करते हैं या फिर आपने देखा होगा कि आप चाते हैं कि आपका video schedule हो किसी तारीक में किसी date पर जाकर चले तो आप यहां पर schedule पर click करेंगे यहां पर आपको देखकर बिलेगा कि आप यहां पर बाली जी हमने इस वीडियो को चाते हैं 28 November को यह जो है सुबा 9 बजे यहां पर चलना चाहिए तो हम यहां पर इसको click करके रख देंगे और नीचे आपको जो बटन देख रहा है schedule बटन यहां पर click कर देंगे या फिर दोस्तों आप यहां पर उपर जाएंगे publish बटन पर public पर click करेंगे और नीचे जैसे ही आप publish करेंगे दोस्तों तो यहां से आपका एक वीडियो successfully जो है upload होने वाला है और upload होने के बाद आप जो option देख रहे होंगे जो आपको यह second option देख रहा है दोस्तों content का यहां पर आप क्लिक करेंगे content पर देखिए और यहां पर आपको आपके जितने भी वीडियो से हो सभी वीडियो साफ को या दिख जाएंगे वीडियो की क्या क्या है कोई restriction तो नहीं है किस तारीक को डाला गया है कितने views है कितने comments है यहां पर पूरे आपकी वीडियो की लिस्ट आ जाती है तो दोस्तों यह था तरीका किस तरीके से जो है आप कह सकते हैं कि एक वीडियो को यूट्यूपर सक्सेस्पुली आप जो है अप्लोड कर सकते हैं और अप्लोड करने के बाद जो है आपके वीडियो आसानी से जा सकता है यहीं दोस्तों तरीका होता है वीडियो को जादा स्यादा शेयर कीजिए कमेंड कीजिए लाइक कीजिए चैनल को सब्स्रेब कीजिए मेरा नाप है